देखो भाई, फिस्कल मार्क्समैनशिप क्या होता है। गवर्नमेंट ने बोला बजट में ये होना चाहिए, ये रिसिप्ट होगा, ये एक्सपेंडिचर होगा, यहां से टैक्सेस होंगे, इतने टैक्सेस देने पड़ेंगे, इतनी स्कीम्स वहां पे होंगी, इतनी स्कीम्स यहां पे होंगी। अब देखो एक काम, एक बात बोलूंगा, बजट मैंने आपको पढ़ाया, कुछ फैक्चुअल चीजें हैं कि इस स्कीम के लिए इतना पैसा एलोकेट किया गया, इसके लिए इतना पैसा, कुछ फैक्चुअल चीजें हैं वो हम आपको लास्ट में बताएंगे। वो पढ़ने की क्या जरूरत, मैं आपको क्या बताऊं कि इस स्कीम के लिए इतना पैसा आया, और हमें आगे स्कीम्स पढ़ने हैं ना, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स, वहां पे भी वो क्लियर हो जाएगा। समझो इस बात को आप। फिलहाल फिस्कल मार्क्समैनशिप समझ आया कि बजट के एस्टिमेट, पहले बजट करते हैं ना एस्टिमेट एडवांस में, हाँ यहां से ये होगा, यहां से ये होगा, वहां से इतना आएगा पैसा, यहां से इतना जाएगा पैसा। टारगेटेड जो होता है गवर्नमेंट का, एडवांस में जो टारगेट करते हैं, एडवांस में जो एस्टिमेट करते हैं, एडवांस में जो बजट का एस्टिमेट करते हैं, एडवांस में जो एनुअल प्लानिंग स्टेटमेंट देते हैं, एडवांस में जो ये बजट को रखते हैं पार्लियामेंट में और जो पास होता है, जो एडवांस में होता है, टारगेटेड होता है या बजट एस्टिमेट जो होता है। लेकिन ये तो एडवांस की बात है, एक्चुअल में एक साल बाद पता चलेगा कितना पैसा बोला था खर्चा होगा, कितना हुआ, कितना पैसा बोला था टैक्स से आएगा, कितना टैक्स से आया, कितना बोला था बोरोइंग करेंगे, कितना बोरोइंग की, कितना बोला था यहां पे यूज होगा पैसा सैलरीज में और पेंशन में, उधर इधर पैसा यूज होगा, और कितना हुआ, कितना डिसइन्वेस्टमेंट बोला था, कितना करा। एक्चुअल में government report, actual report card of the government, actual government जो कर रहा है, इन दोनों के बीच में जो गैप है ना, उसी को बोलते हैं फिस्कल मार्क्समैनशिप। जो इनका टारगेट है कि सौ रुपए हम पैसे रिसेप्ट करेंगे, फॉर एग्जाम्पल दो सौ रुपए, चलो सो, चलो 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 सौ रुपए हम पैसे रिसेप्ट लाएंगे, और एक्चुअल में इन्होंने कितना लाया, इन्होंने एक्चुअल में एक सौ बीस लाया, ज्यादा रिसिप्ट लाया, अच्छी बात है, लेकिन तब भी ये एक्यूरेसी ऑफ गवर्नमेंट नहीं दिखाता। गैप चाहे ज्यादा हो या कम हो, इसको बोलते हैं फिस्कल मार्क्समैनशिप। ये गवर्नमेंट का नेगेटिव इफेक्ट दिखा रहा है, ये दिखा रहा है गवर्नमेंट का टारगेटेड स्ट्रेटजी ठीक नहीं है, ये दिखा रहा है गवर्नमेंट का एडवांस में जो प्लानिंग है वो सही नहीं है। ये फिस्कल मार्क्समैनशिप चेक करने के लिए होता है कि उनकी कितनी एक्यूरेसी है, कितना वो इस टारगेट से बढ़ेंगे या घटेंगे जब एक्चुअल देखा जाएगा एक साल बाद बजट में क्या हुआ। तो चाहे बढ़ना या घटना, गैप गैप है। टारगेट जो किया उसके नजदीक जितना आए उतना अच्छा है गवर्नमेंट के लिए। तो ठीक है ना, समझ आया ना? Okay, check accuracy of the government. Fiscal marksmanship सिर्फ बोलता है गैप, वो इंक्रीज डिक्रीज नहीं बोलता, वो सिर्फ बोलता है गैप, गैप कितनी है।
फिस्कल स्टिमुलस, देखो भाई फिस्कल स्टिमुलस क्या होता है। आपको पता है कि रिसेशन क्या होता है। रिसेशन होता है मतलब कि जब डिफ्लेशन चल रहा है, रिसेशन होता है डिफ्लेशन चल रहा है, या रिसेशन ज्यादा इस तौर से, इस, इस वजह से होता है जब गवर्नमेंट सप्लाई ज्यादा करे, डिमांड कम हो लोगों की। सॉरी गवर्नमेंट नहीं, गवर्नमेंट नहीं, रिसेशन कब हो रहा है? जब नॉर्मली मार्केट में सप्लाई ज्यादा हो गुड्स एंड सर्विसेज की और डिमांड कम हो गुड्स एंड सर्विसेज की। सामान ज्यादा बन रहा है, लोग खरीदारी नहीं कर रहे, तो सामान बनाने वाला क्या करेगा? सामान को बंद करेगा बनाना, प्राइसेस घटाएगा, डिफ्लेशन कराएगा, रिसेशन हो जाएगा। ये सारी चीजें इन्फ्लेशन के रिलेटेड है, आपको समझ में आएंगी। जिन बच्चों ने नहीं देखा है उनको हम, अ, एक दो दिन बाद इन्फ्लेशन उनका वीडियो आएगा और देख लेना आप। समझो इस बात को, सप्लाई ज्यादा है डिमांड से, सप्लाई करने वाला जब डिमांड नहीं कोई करेगा तो वो सामान बनाना बंद करेगा, वो प्राइसेस को घटाएगा, वो डिफ्लेशन कराएगा, वो रिसेशन कराएगा। अब अगर ऐसी हालत है तो गवर्नमेंट इसको खत्म करने के लिए फिस्कल स्टिमुलस कर सकता है, गवर्नमेंट बूस्ट कर सकता है मार्केट को, इनिशियल बूस्ट देना। गवर्नमेंट क्या करेगा, इस डिमांड को बढ़ाएगा ताकि लोगों के हाथ में पैसा आए, वो डिमांड करे और सप्लाई और डिमांड बराबर हो, सप्लायर खुश हो जाएगा, प्रोड्यूसर खुश हो जाएगा, नहीं भाई डिमांड है, सामान बनाना पड़ेगा, वो एम्प्लॉयमेंट ज्यादा देगा, वो प्राइसेस भी बढ़ाएगा, वो डिफ्लेशन को भी खत्म करेगा। खुद ब खुद मार्केट में ऑटोमेटिकली चीजें ठीक हो जाएंगी। फिस्कल स्टिमुलस इसी को बोलते हैं, मार्केट को इनिशियल बूस्ट देना, इनिशियल स्टिमुलस देना गवर्नमेंट की वजह से, ताकि मार्केट का सप्लाई डिमांड बराबर आ जाए और, और, और रिसेशन हट जाए और मार्केट खुद ब खुद काम करना स्टार्ट करे, धीरे धीरे सारा क्लियर हो जाए। थोड़ा सा, थोड़ा सा पहले पहले क्या करना है, लोगों के हाथ में पैसा देना है, खुद ब खुद वो डिमांड करेंगे, सप्लायर खुश हो जाएगा, वो प्राइसेस को बढ़ाएगा, डिफ्लेशन खत्म हो जाएगा और भी बहुत सारी कनेक्टेड, कनेक्टेड चीजें आप कर सकते हो। अब कुछ बच्चे हैं जिन्होंने इन्फ-, इन्फ्लेशन नहीं देखा होगा, शायद मुश्किल हो जाए। पहले हम आपको कल परसों इन्फ्लेशन भेजेंगे, उसके बाद फिर से आप देख लीजिए। Fiscal stimulus, government initial boost सब स्टिमुलस कैसे, कैसे, कैसे देता है, याद रखना ऐसे देता है भाई, ऐसे देता है। कैसे? वो, वो डिमांड को बढ़ाता है। कैसे डिमांड को बढ़ाएगा सर? वो ऐसे करता है स्टिमुलस। डिमांड को कैसे बढ़ाएगा? वो ऐसे करेगा, एक्सपेंडिचर को बढ़ाएगा, रिसिप्ट्स को कम करेगा, लोगों के हाथ में पैसा आएगा, वो डिमांड खुद ब खुद करेंगे। एक्सपेंडिचर को बढ़ाएगा, खर्चा करेगा तो लोगों के हाथ में पैसे आएंगे ज्यादा, रिसिप्ट्स लोगों से कम पैसे लेंगे तो लोगों के हाथ में पैसे ऑटोमेटिकली ज्यादा बचेंगे। एक्सपेंडिचर ज्यादा करेगा तो लोगों के हाथ में पैसे आएंगे, रिसिप्ट्स लोगों से कम करेगा तो लोगों के हाथ में पैसे ज्यादा बचेंगे, बचेंगे, बचेंगे।
तो लोगों के हाथ में पैसा ज्यादा आया, वो ऑटोमेटिकली डिमांड को बढ़ाएंगे। बस गवर्नमेंट को फिस्कल स्टिमुलस में ये करना है। क्या ये कंट्रैक्शनरी FISCAL POLICY है, क्या एक्सपेंशनरी FISCAL POLICY है? सर एक्सपेंडिचर को बढ़ाना मतलब एक्सपेंशनरी FISCAL POLICY ही होती है। किस लिए वो यूज होती है? डिफ्लेशन को खत्म करने के लिए कि इन्फ्लेशन को? सर डिफ्लेशन को खत्म करने के लिए। रिसेशन तो डिफ्लेशन का एक छोटा बच्चा ही है, अब डिप्रेशन बड़ा बच्चा है। अब फिस्कल प्रूडेंस क्या होता है? देखो भाई, गवर्नमेंट खर्चा करता है बिना किसी देखने के, कहीं पे भी खर्चा कर लेता है गवर्नमेंट, उधर खर्चा इधर खर्चा, जिसकी वजह से एक्सपेंडिचर ज्यादा होता है, रिसिप्ट्स कम होते हैं और डेफिसिट हो जाता है। तो गवर्नमेंट को फिस्कल प्रूडेंस करना चाहिए डेफिसिट को खत्म करने के लिए। कैसे? Effective and targeted allocation of money, resources को आप इफेक्टिव और टारगेटेड यूज करो, रिसोर्सेज को आप इफेक्टिव और टारगेटेड यूज करो, रिसोर्सेज को आप, मनी को आप गलत तरीके से एक्सपेंडिचर मत करो। एक्सपेंडिचर कम हो जाएगा आपके ये करने से, और एक्सपेंडिचर कम हुआ, खर्चा कम हुआ, डेफिसिट भी कम हो जाएगा। Effective and targeted allocation of money या रिसोर्सेज कीजिए, जहां जहां जरूरत है वहीं पे दीजिए, जिससे एक्सपेंडिचर आपका कम हो जाएगा। ठीक है, यहां तक समझ आया। अब है एंजल्स लॉ। क्या होता है एंजल्स लॉ? बहुत आसान है, <clears throat> बहुत आसान है, बहुत आसान है, कुछ भी नहीं है एंजल्स लॉ, कुछ भी नहीं है भाई मेरे। एंजल्स लॉ ये है, आप हो, आप हो, आप हो, आपकी इनकम बढ़ गई, आपकी इनकम बढ़ गई, आपकी इनकम बढ़ने से आपके खाने पीने का एक्सपेंडिचर बढ़ता नहीं है, वो डिक्रीज होता है परसेंटेज वाइज। सर मेरी इनकम बढ़ेगी, मैं तो ज्यादा खाऊंगा, परसेंटेज वाइज तो इंक्रीज होनी चाहिए, डिक्रीज तो नहीं होनी चाहिए। अरे हम हैं ना समझाने के लिए, percentage expenditure of food decrease हो जाएगा, क्योंकि खाना आप कितना खाओगे, अरे पेट में कितना भरोगे, समझेंगे हम आपको। आपके पास इनकम है हंड्रेड रुपीज, आप सौ रुपए कमाते हो, ठीक है। जब आप सौ रुपए कमाते हो तो आपका सौ रुपए में से मान लेते हैं आप खाने पीने पे तीस रुपए खर्च करते हो, आप सेवेंटी रुपीज सौ रुपए में से नॉन फूड पे खर्च करते हो, कितना हुआ? थर्टी सेवेंटी हंड्रेड रुपीज बराबर। आप मुझे बताइए हंड्रेड रुपी में से फूड पे कितना पैसा आप खर्च करते हो percentage wise? Thirty percent sir. Hundred rupees में से थर्टी रुपीज कितना होता है? Thirty percent. Okay okay okay. अब आपकी इनकम बढ़ जाएगी, आपकी इनकम अब सौ से दो सौ चली गई, और आप मुझे बताइए खाने पे आप खर्च करोगे? अब आप बोलोगे सर खाने पे मैं दो सौ में दो सौ खर्च करूंगा। अरे भाई गलत है, एवरेज में एक दिन में तो आप कर सकते हो, एवरेज में आपके आप पेट तो फट जाएगा भाई मेरे, कितना खाएगा इंसान।
तो याद रखना, खाने पे आप खर्च करोगे थोड़ा सा ज़्यादा, हाई फाई खाना खाओगे, लेकिन कितना खाना खाओगे यार, पेट तो उतना ही है, तो आप 30 से 40 कर सकते हो। नॉन फूड पे कितना पैसा बचेगा? 160। तो आपने 200 में फूड में कितने परसेंटेज किया इस्तेमाल? सर फूड में 200 में 40 रुपए, 40 रुपए आउट ऑफ 200 कितने परसेंटेज होता है? 20% होता है। तो आपकी परसेंटेज डिक्रीज हुई। हाँ हाँ, पहले फूड पे 30 रुपए खर्च किया, फिर फूड पे 40 रुपए खर्च किया, मगर पैसे तो ज़्यादा खर्च किए, मगर रेट डिक्रीज हुई, परसेंटेज डिक्रीज हुई। पहले 30 आप खर्च करते थे 100 में तो 30%, अब 40 आप खर्च करते हो फूड के लिए 200 में, 40 आउट ऑफ 200 पता है कितना परसेंट होता है? 20%। परसेंटेज वाइज डिक्रीज हुआ। एग्जाम्पल को आगे लेते हैं, 1000 रुपए आपने कमाए और फूड पे आपने 100 रुपए इस्तेमाल किए, नॉन फूड पे आपने 900 रुपए इस्तेमाल किए। अरे फूड पे 100 रुपए इस्तेमाल किए, देखो कितना खा रहे हो आप, फिर भी परसेंटेज वाइज आपका एक्सपेंडिचर ऑफ फूड डिक्रीज होता है इनकम बढ़ने से। इनकम आपकी 1000 और फूड पे सिर्फ 100 रुपए का खर्चा। 100 रुपए निकालिए, 1000 में कितना परसेंट होता है? परसेंट एक्सपेंडिचर बताइए एक फूड पे 10% गिर गया ना, इसी को बोलते हैं एंजल्स ला। एंजल कहां से आई भाई? एंजल कहां से? ये कौन सी एंजल है, मुझे भी दिखाइए। ये एंजल एक इन, मतलब एक पर्सन थी, उनके ऊपर ये ला है। ओके, और उसके बाद है फिस्कल स्पेस। क्या होता है फिस्कल स्पेस? देखो भाई, फिस्कल स्पेस बहुत आसान है, बहुत आसान है। गवर्नमेंट के पास कितना स्पेस है पैसा खर्चे करने का, गवर्नमेंट के पास कितना स्पेस है, कितना पैसा है, आपके जेब में कितना पैसा है, उसको बोलते हैं फिस्कल स्पेस। गवर्नमेंट के पास कितना पैसा है, कितना स्पेस है, और फिस्कल स्पेस उनके पास कितना है, ताकि वो कितना स्पेंडिंग और एक्सपेंडिचर करे। याद रखना, स्पेंडिंग और एक्सपेंडिचर, स्पेंडिंग और एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट का डिपेंड कर सकता है फिस्कल स्पेस पे भी। फिस्कल स्पेस मतलब उनके पास कितने पैसे हैं, उनके पास कितने रिसिप्ट्स हैं, उनके पास कितने टैक्स, नॉन टैक्स से पैसा आता है, बोरोइंग से पैसा आता है, डिसइन्वेस्टमेंट से पैसा आता है, बहुत सारी चीजें हैं जो मैंने आपको बताई हैं। और फिस्कल स्पेस जो है वो बताता है कि स्पेंडिंग और एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट को कितना करना चाहिए। अब आज मुझे बताइए, अगर टैक्स ज्यादा लेगा गवर्नमेंट तो फिस्कल स्पेस बढ़ेगी घटेगी? सर फिस्कल स्पेस होता है पैसा जो गवर्नमेंट के पास आएगा, टैक्स ज्यादा लेगा तो फिस्कल स्पेस भी बढ़ जाएगी, गवर्नमेंट के पास ज्यादा पैसा आएगा। अरे गवर्नमेंट के पास कितना पैसा है, फिस्कल स्पेस वही है। अच्छा अच्छा, फाइन को घटाएगा, फीस को घटाएगा तो फिस्कल स्पेस क्या होगा? सर फीस फाइन गवर्नमेंट कम लेगा ना तो उनका पैसा भी कम होगा, फिस्कल स्पेस भी कम होगा। ये तो मैंने बस दो दिए, आपको बजट में जाइए और हर एक जगह समझ-, समझिए इसको। बोरोइंग से फिस्कल स्पेस क्या होगी, रिसिप्ट्स, ये नॉन टैक्स रिसिप्ट से या टैक्स रिसिप्ट से फिस्कल स्पेस क्या होगी, डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स से फिस्कल स्पेस क्यों क्या होगा। याद रखना एक बात दिमाग में, रिसिप्ट्स वाले साइड पे जितने भी है ना उनको बढ़ाओगे पैसे ज़्यादा आएंगे, फिस्कल स्पेस ज़्यादा हो गया, उनको घटाओगे पैसे कम आएंगे, फिस्कल स्पेस कम हो गया, टेंशन खत्म आपका सारा। फिलिप्स कर्व ये मैंने आपको वैसे इन्फ्लेशन में पढ़ाया हुआ है, लेकिन थोड़ा सा बताऊंगा, वैसे भी ये रिवाइज हो जाएगा। याद रखो इसको, फिलिप्स कर्व को समझो इस बात को। ये है अनएम्प्लॉयमेंट वाला और ये है इन्फ्लेशन वाला। इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट ग्राफ के ऊपर जब हम देखते हैं तो ऐसी रिलेशनशिप होती है, इनवर्स रिलेशनशिप होती है। अगर, अगर अनएम्प्लॉयमेंट इतनी है, थोड़ी सी है अनएम्प्लॉयमेंट, क्या या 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 ऐसे हम समझेंगे इन्फ्लेशन को। अगर इन्फ्लेशन थोड़ा सा है, इन्फ्लेशन थोड़ा सा है, बस देखो ना एक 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 पॉइंट, इन्फ्लेशन थोड़ा सा है तो ये यहां पे मिलता है, तो अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा होगी। देखो अनएम्प्लॉयमेंट कितनी है, तीन पॉइंट, तो इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट इनवर्स है। इन्फ्लेशन ज्यादा है, देखो इन्फ्लेशन कितना है, देखो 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 इन्फ्लेशन ज्यादा है, यहां पे एरो ऊपर है, ज्यादा है, तीन पॉइंट्स पे है, इन्फ्लेशन ज्यादा है, तो मुझे पता अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा होगा कि कम होगा। सर इतना ही अनएम्प्लॉयमेंट, जीरो से देखो अनएम्प्लॉयमेंट इतना, तो इन्फ्लेशन ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट कम, इन्फ्लेशन कम अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा, इनवर्स रिलेशनशिप, इसी को बोलते हैं फिलिप्स कर्व। अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा होगा इन्फ्लेशन कम होगा, अनएम्प्लॉयमेंट कम होगा इन्फ्लेशन ज्यादा होगा, inverse relationship between unemployment and inflation, इसको बोलते हैं फिलिप्स कर्व। मिजरी इंडेक्स कुछ भी नहीं है भाई मेरे, इसी अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन को आप जोड़ दीजिए, आपको मिजरी इंडेक्स निकलेगा। इन्फ्लेशन रेट है उसको जोड़ो अनएम्प्लॉयमेंट रेट से, वहां से जो टोटल निकलेगा वो बताया गया आपको कि कितनी मिजरी है, misery index. Okay okay okay, ये आपका FISCAL POLICY रहा था। Okay bye.